जय हिंद। ये हुए हुए नहीं है, ये है Firstcry रोने का, यानी Firstcry का IPO आ गया है। ब्रेन बीस करके इनका एक नाम है कंपनी का, जिसके ब्रांड के अंडर ये बेचते हैं कपड़े बच्चों के लिए, मैटरनिटी वगैरह, ये वो सब इन्होंने ये वो बना के शुरू कर दिया। अब एक और न्यू एज स्टार्टअप, आठ पंद्रह सत्रह साल, पंद्रह सत्रह साल भी नहीं, तेरह चौदह साल पुरानी कंपनी है और लॉसेज में ही है। फिर से एक सवाल, लगाऊँ या नहीं? लॉसेज में एक और IPO आ रहा है, पेटीएम देख लिया, इतने फिनटेक वगैरह ये वो सब IPO आ गए। अब की बार थोड़ा सा अपीयर्स गारमेंट्स वगैरह की तरफ से एक IPO आया, वो भी लॉसेज में, तो लगाना है या नहीं लगाना? क्योंकि न्यू एज स्टार्टअप है तो ये लोग अपना मार्केटिंग पे इतना स्पेंड करते हैं, जहां देखो बोर्डिंग्स होर्डिंग्स ये वो, अरे भैया इतनी मार्केटिंग कर रहे हो, प्रमोशन वगैरह दे रहे हो, राइट, गिफ्ट दे रहे हो, डिस्काउंट्स वगैरह दे रहे हो, तो लगाऊं या नहीं लगाऊं, ये तो एनालिसिस के बाद पता चल जाएगा। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. वापस से देखेंगे ब्रेन बीज IPO का एनालिसिस और देखेंगे कि क्या हमें बिजनेस मॉडल कैसा है, वैल्यूएशंस कैसी है, डेट्स क्या है, क्या क्लैश हो रहा है, और उससे भी इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल्स क्या है, पैसा किस लिए उठा रहे हो और कितना उठा रहे हो, लगाऊं या नहीं लगाऊं, ये सब पता लग जाएगा। Without wasting time deep dive करते हैं एनालिसिस में। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या न्यू यूजर हो, subscribe the channel, press the bell icon. यहाँ पर जो भी IPO वगैरह आता है मैं ट्राई करता हूँ उसके सिनॉप्सिस डाल दूं या वन मिनट शॉर्ट्स डाल दूं, लॉन्ग फॉर्म वीडियो जैसे ये एकम ड्रग्स अभी क्लोज हुआ। अगर हम IPO टेबल की बात करें तो यहाँ पर बंसल वायर, एमके और इसमें हमारे डॉट टू डॉट एनालिसिस बैठे, फिर सैंडस्टार हो गया। सैंडस्टार में तो एक बढ़िया सा गेम क्या हुआ, सैंडस्टार में मैंने ये बोला था कि भाई अप्लाई फॉर 27 टू 40% गेन, आपको 27 से 40% गेन्स मिलेंगे। बट ये ओपन हुआ पहले कहीं 12% के आसपास, 12% के आसपास ओपन हुआ और उसके 10-12 मिनट बाद ही घूम फिर के आ गए ना 27% पे। ये देखो आ गए सेम ब्रैकेट पे, क्योंकि जब आप अपने एनालिसिस पे ट्रस्ट करते हो तो हो सकता है वो इमीडिएटली ना आए, आज ना आए, बट जब आप गेम देख रहे हो आप गेम में बने रहो जब तक आपका विकेट नहीं गिर जाता। ऑलराइट, चलिए वापस आते हैं, तो इसको क्लोज कर देते हैं। फिर उसके बाद सेम एकम ड्रग्स में हुआ, मैंने कहा भैया 40-30% ओवर सब्सक्राइब होगा, टाइम्स ओवर सब्सक्राइब होगा, और ये एकम्स कहां तक गया, कहां तक गया, ये एकम 63 टाइम्स भी ओवर सब्सक्राइब हुआ। अब इसी तरीके से ये दो IPO जरूर क्लैश हो रहे हैं। जरा मैं एक चीज समझा देता हूं, सैगल में जो पैसा लगेगा ये 8 तारीख को लिस्ट होगा, तब तक आप ये वाला पैसा इन दो में लगा पाओगे, ब्रेन बीज और यूनिकॉमर्स में। बट ये जो पैसा ओला में ब्लॉक होगा, ओला का पैसा अनब्लॉक होता है या नहीं होता उस टाइम, अगर सुबह 8 तारीख तक भी मॉर्निंग तक हो जाता है तो भी लगा पाओगे। बट स्टिल ये दोनों IPO यूनिकॉमर्स और ब्रेन बीज भाई भाई 6 तारीख, 6 तारीख, 8 तारीख, 8 तारीख, 13 तारीख, 13 तारीख, ये दोनों बाबा के पास गए और इन्होंने पर्ची निकलवाई। तो इन्होंने कहा भाई मैं तो 4200 करोड़ रुपए मांगूंगा। इसने कहा भाई जो बचा हुआ है वो मैं मांग लूंगा 270 करोड़। तो मैंने यहाँ पर सैगल का 1 मिनट शॉर्ट्स भी डाल दिया, ओला के वीडियो भी डाल दी। आज हम कर रहे हैं ब्रेन बीज यानी FirstCry के, और इसके बाद मैं यूनिकॉमर्स भी आपके लिए लेकर आने वाला हूं। शुरू करते हैं बिजनेस मॉडल से। फाउंडेड इन 2010, जैसा मैंने बोला 13-14 साल पुरानी कंपनी है। Brainbees solutions offer products for mothers, babies and kids via its platform FirstCry। ठीक है, चलो पिताजी के लिए वैसे कुछ नहीं है यहाँ पर, पिताजी बिल भरेंगे। <laughs> जोक सवाल, मैं बिल ही भरता जा रहा हूँ। Brainbees solution FirstCry mission is to create a one stop store for parents, retail, content, community engagement and education needs. The company offers everything needed for an infant at the age of 12. मतलब 0 से लेकर 12 साल तक है। 12 साल के बाद they are like भैया हमसे बात मत करना, including apparels, footwear, baby gears, nursery, diaper, toys, personal care, among others. मतलब सब कुछ है, एडुकेशन से related, personal care, toys, diapers, ये वो। The company offer products from Indian third party brands. अब ध्यान से सुनना, global brand and its own brands. मतलब ये क्या करते हैं, थोड़ा बहुत खुद भी मैन्युफैक्चर करते हैं ओन ब्रांड, बट मेजरली बाहर की चीजों के माल लाते हैं, उनको अपने स्टोर यानी FirstCry से बेचते हैं। Next, the company has an extensive offering for mothers, babies and kids with more than 1.5 million SKUs. 15 lakh SKUs है from more than 7,500 brands. Wow, amazing. ठीक है, toys, books, fashion, school supplies, ये वो बचा क्या, मतलब एंड टू एंड बच्चों के लिए सब कुछ इन्होंने यहाँ पर दिया है। ठीक है, Strong brand awareness and its customer trust are reflected in the Baby Hug, जो इनका खुद का है, in the launch of Baby Hug, one of the baby's house brands according to a Redseer report. So this is the largest multi-category brand for mother, baby, kids. ये वो इन्होंने सारा कुछ यहाँ पर लिख दिया। मुझे तो स्टोर्स वगैरह बताओ कितने हैं, मुझे ज़्यादातर उसमें इंटरेस्ट वगैरह रहता है। ये रहा, has a network of more than 900 contract manufacturers in India। ठीक है, मतलब यानी कि ये जो अपने माल वगैरह बनवाते हैं ये और लोगों से, थर्ड पार्टी से या और लोगों से बनवाते हैं, तो 900 कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर्स टाई अप वगैरह है, ठीक है, एम्प्लॉयज वगैरह कितने हैं, एम्प्लॉयज हो गए 3400, स्टोर्स वगैरह इन्होंने नहीं लिखा, जो इनके इन हाउस स्टोर्स वगैरह यहाँ पर हो गए हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। अभी पहले तो इसकी बात कर लेते हैं। एज ऑफ now तो अच्छा लग रहा है क्योंकि ये कम्युनिटी ही इतनी बढ़ती हुई है, जैसा हम लोग देख रहे हैं 140 करोड़ की पॉपुलेशन और हम लोगों ने चाइना को भी सरपास कर दिया। तो नए लोग तो आ नहीं रहे, लोग आ रहे हैं कौन से, जो नए हैं, इन्फेंट है, बर्थ होता जा रहा है। तो वहां से जब वो कैटेगरी डेवलप हो रही है, फिर इन्होंने कहा कि भैया वो पैदा होंगे, डायपर्स यूज करेंगे, कपड़े, teething, education, school, toys, right, माँ बाप उनकी डिमांड वगैरह पूरी करते जा रहे हैं, तो एक काम करते हैं हम भी इस कैटेगरी में चलते हैं। डेट्स ऑलरेडी देख लिए, एक बार और देख लेते हैं। 6 तारीख को ipo ओपन रहेगा, 8 तारीख तक ipo रहेगा, 3 दिन तक। फिर उसके बाद 9 तारीख को अलॉटमेंट, किस किस का लकी ड्रॉ निकला नहीं निकला। 12 तारीख यानी फिर सैटरडे संडे आ गया, 12 तारीख को पता चलेगा शेयर्स या रिफंड्स, अब आ गई वही बात, और वापस से लिस्टिंग होगी 13 तारीख को, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। भैया प्राइस बैंड वगैरह क्या लेकर आए हो? फेस वैल्यू 2 रुपए, ऑलवेज ही प्री स्प्लिटेड शेयर है। प्राइस बैंड रखा 440 से 465, हम अप्लाई करेंगे 465। कभी भी या तो मैनुअली टाइप करो 465, या बेस्ट पार्ट है ये जो बॉक्स है उस पर टिक मार दो। कभी भी कभी भी इस प्राइस से नीचे नहीं डालना है। जब रजिस्टर बनाना शुरू करेगा सबसे पहले वो क्या करेगा, भैया प्राइस क्या है 465, तो 440 से लेकर 464.9 वाले भी जो है सबको बाहर फेंको, हटाओ इन्हें, इन्हें अलॉटमेंट नहीं मिलेगी। अब बचे 465, 465 पे जिसका मैंडेट सक्सेसफुल था उनको लेकर आओ, जिनका मैंडेट सक्सेसफुल नहीं था उनको बाहर फेंको। नंबर 2, उसके बाद जिसका पैन कार्ड और डीमैट अकाउंट में नाम अलग-अलग है, फॉर एग्जांपल किसी का नाम है Vibhor Varshney और गलती से हो गया विभोरे, वार्ष्णे की स्पेलिंग गलत हो गई, विभोर की, हटाओ इन्हें, उसके पास पूरा राइट है। जिसने अपने डीमैट अकाउंट से ही, बैंक अकाउंट से ही, पैन अकाउंट से लिंक्ड बैंक अकाउंट से मैंडेट वगैरह दिया है उसको रखो, थर्ड पार्टी वाले उनको भी हटाओ। इस वजह से लोगों को अलॉटमेंट वगैरह नहीं मिल पाती है। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। कंपनी कह रही है कि हमें इकतालीस सौ तिरानवे, इसको बयालीस सौ ही कर देते, हमें चाहिए बयालीस सौ करोड़ रुपए, जिसमें से फ्रेश इशू है वन ट्रिपल सिक्स, यानी कि कुछ फोर्टी परसेंट के आसपास, सिक्सटी परसेंट जो है वो हम ये बहती गंगा में हाथ धोने वाले हैं। ये बहती गंगा में हाथ धोने का सिलसिला है क्या, जरा समझ लेते हैं। राइट, बिजनेस करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं दो, पहला है आइडिया और दूसरा है पैसा। आइडिया है पर पैसा नहीं है, दिमाग ही ख्याल पुलाओ काम नहीं होगा, पर पैसा है आइडिया नहीं है तो भी काम नहीं होगा। तो इन्होंने कहा हमारे पास आइडिया तो आ गया, अब मुझे चाहिए पैसा। तो इन्होंने कहा हमें चाहिए फंड्स की रिक्वायरमेंट। फंड्स की रिक्वायरमेंट में दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन बोलोगे डेट, डेट यानी उधार, लोन, मॉर्टगेज वगैरह, राइट। तो मैं इसको यहां पे लिख सकता हूं कि आप इसको इंटरेस्ट पे करोगे ही करोगे इस लोन पर, मतलब आप जी रहे हो, मर रहे हो, कोविड है, कोविड नहीं है, स्टोर्स ओपन हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, सेल्स हो रही है, नहीं हो रही है, कस्टमर आ रहे हैं, मार्केटिंग प्रॉफिट में हो, लॉस में हो, मुझे मेरा पैसा दे दो, सिंपल सी बात। फिर हेरा फेरी का एग्जांपल लेते हैं, और घनश्याम मेरे पैसे कब देगा, ये वो वाला एग्जांपल हो गया। इन्होंने कहा यार इसमें तो बड़ी लाइबिलिटी है, तो एक काम करते हैं हम ना इक्विटी के थ्रू के रूट पैसा उठाते हैं। इक्विटी का बेस्ट पार्ट ये है कि कोई लाइबिलिटी नहीं है, कंपनी परफॉर्म करेगी तो आपको डिविडेंड के थ्रू मिल जाएगा और आपके शेयर के प्राइसेस बढ़ जाएंगे। अब इक्विटी में भी दो ऑप्शन, पहला प्राइवेट प्लेसमेंट। प्राइवेट प्लेसमेंट मतलब कि मैं शार्क टैंक में चला गया, शार्क टैंक में गया, मैंने कहा अपनी कंपनी का मैं पाँच परसेंट दूंगा पचास लाख रुपए के लिए, मैंने वैल्यूएशंस वगैरह लगा दी पचास करोड़ या जो भी उस टाइम आपने लगाई। तो यहाँ पर किसी शार्क ने कहा चलिए ठीक है मैं आपको एक डील देता हूँ। यहाँ पर कंपनी stockmarket पर लिस्ट नहीं होती है। दूसरी तरफ स्टॉक एक्सचेंज, यहां पर कंपनी स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट होगी, शेयर्स में ट्रेड होगा, दस रुपए का शेयर सौ भी हो सकता है, हजार भी हो सकता है, पांच हजार भी हो सकता है, और दस रुपए का शेयर जीरो भी हो सकता है, कंपनी डीलिस्ट भी हो सकती है अगर परफॉर्म वगैरह नहीं करती है, जैसे सत्यम का एग्जांपल ले लो। अब कंपनी ने कहा कि जो हमें चाहिए थे कुछ बयालीस सौ करोड़ रुपए के आसपास, इस बयालीस सौ करोड़ रुपए का जो ipo है उसमें से stockmarket पे कंपनी हम पहली बार लिस्ट करा रहे हैं तो चालीस परसेंट जो है वो फ्रेश इश्यू है, ये जाएगा कंपनी के खाते में, ये जाएगा कंपनी के खाते में, कंपनी इसको रिजर्व्स में डालेगी और यूज करेगी, किस लिए वो भी देखेंगे। बट बाकी का जो सिक्सटी परसेंट है, बाकी का जो सिक्सटी परसेंट है वो जाने वाला है किसी सेलिंग शेयर होल्डर्स के पास, जिसके पास ऑलरेडी माल पड़ा हुआ है। वो प्रमोटर हो सकता है या कोई H N I, D I I, F I I, right, venture capitalist वगैरह कोई भी हो सकता है। तो सिर्फ फोर्टी परसेंट जो है वो पैसा जाने वाला है किसके पास, कंपनी के पास। थोड़ी सी अनबैलेंस सिचुएशन है, जहां पर हमने ओला में देखा नाइंटी टेन का रेशियो था, ट्वेंटी एट्टी भी ठीक था, यहां पर फिफ्टी फिफ्टी से भी कम हो गया सिक्सटी। इस चार्ट का स्ट्रक्चर ले लेना। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, कितनी कितनी कैटेगरी बना के रखी है जरा वो देख लेते हैं भैया। सेवेंटी फाइव परसेंट देंगे भैया क्यूआईबी वालों को, रिटेल वालों को दस मिलेगा कंपनी लॉसेज में क्योंकि, और एचएनआई को पंद्रह परसेंट तक ही मिलने वाला है। कैटेगरी वाइज देखें जरा, तो रिटेल के लिए एक एप्लीकेशन होगी फोर्टीन थाउजेंड एट एट्टी की, दो लाख से नीचे है तो आप थर्टीन लॉट लगा सकते हो, और जैसे ही आपकी एप्लीकेशन दो लाख से ऊपर जाएगी तो सिस्टम ऑटोमेटिकली ये समझ जाएगा आप एचएनआई कैटेगरी में जा रहे हो। और ध्यान से सुनो, इसमें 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 कोई फर्क नहीं है एक्सेप्ट this ten percent and fifteen percent, कोई लॉक इन नहीं है। ये हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया। फाइनेंशियल्स कितना बना रहे हो कितना बचा रहे हो जरा वो भी बता दीजिए हमें। शुरू करते हैं। Full year, full year, full year. Assets sixty two hundred crore के एसेट्स थे, जो कि एक अच्छा खासा पंद्रह सत्रह परसेंट जंप होके हो गया सेवेंटी वन हंड्रेड, और अब की बार सिर्फ चार सौ करोड़ बड़े हो गए पिचहत्तर सौ करोड़ के आसपास। एसेट्स तो अच्छे हैं।
रेवेन्यू कितना बेच रहे हो, 2500 करोड़ की सेल्स थी, सेल डबल से भी ज्यादा हो गई 5700, और फिर वापस से कुछ 800 करोड़ के आसपास और सेल्स बढ़ी, 6500 करोड़ की सेल्स। बाप रे, देख रहे हो। पता है एक चीज बताता हूँ पर्सनल एक्सपीरियंस से, भाई साहब ये जो टी शर्ट मैं पहन रहा हूँ ये कितने की होगी, 400, 500, 1000 रुपए की टी शर्ट होगी। बच्चों के कपड़े लेने जब गया इतने महंगे, इतनी, इतनी सी वो टी शर्ट करी 400 रुपए। मैंने कहा क्या भाई साहब, बच्चों के कपड़े बड़े महंगे आते हैं। चलो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 2500 करोड़ की सेल्स करी तो उस पर माइनस थ्री परसेंट के आसपास आया, तो ये हो गया 78 करोड़ का लॉस, माइनस थ्री परसेंट लिख देता हूं। 5700 करोड़ की सेल्स करी तो ऑलमोस्ट 8% के आसपास आ गया, 8% बोलो 9% के आसपास बोलो तो ये हो गया 486 माइनस नौ परसेंट। फिर उसके बाद 6500 की करी तो ये हो गया माइनस पांच परसेंट के आसपास। तो यहां पर लॉसेस तो थोड़ा सा बैलेंस किया है, थोड़ा सा बैलेंस किया, रीजन समझे जरा, बट कंपनी तीनों साल से लॉस में, ये ध्यान रखना। रिजर्व्स 3400 करोड़ के रिजर्व्स थे, 3300 करोड़ के थे, 3000 रिजर्व्स माइनस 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 में जा रहे हो। मतलब 14 साल से आप बिजनेस कर रहे हो तब भी आप लॉसेज में हो, प्लस इतने रिजर्व्स होने के बाद ये बोरोइंग्स क्यों है, ये बोरोइंग्स देके खत्म करो। 90 करोड़ की बोरोइंग, 170, 460, जब आपके पास ऑलरेडी एक जगह है। आप एक चीज सपोज करो, आपकी जेब में कुछ 5000 रुपए पड़े हुए हैं, राइट, आपके पास 5000 रुपए रह गए। अब आप क्या करोगे, पहले इन 5000 को यूज करोगे या जाकर और बोलोगे यार मुझे ना पैसों की जरूरत है, क्या तू मुझे 100 रुपए दे सकता है? सामने वाला सोचेगा जब तेरे पास ऑलरेडी एक जेब में 4000 रुपए हैं तो मुझसे क्यों 100 रुपए मांग रहा है, कुछ बात बनी नहीं, राइट। जब आपके पास ऑलरेडी इतने एक्यूमुलेटेड रिजर्व्स एंड सरप्लस हैं, ये देके पे ऑफ करो क्योंकि इस पे इंटरेस्ट बच जाएगा। चलिए जैसा कंपनी को ठीक लगे। नेक्स्ट पार्ट पर देखते हैं जरा, return on net worth minus eight जो भी हम लोगों ने ऑलरेडी कैलकुलेट करा, price to book value 6 times, ठीक है। पैसा किस लिए उठा रहे हो जरा वो बताओ। भाई साहब कई लोग तो एक दो लाइन लिखते हैं, इन बंदों ने पूरा एक 10 मार्क्स का आंसर लिखा है। <laughs> समझते हैं? Expenses of the company, establishment of new modern stores under the Baby Hug, और जो फिजिकल स्टोर्स है वो वगैरह लगाएंगे, वेयर हाउस लगाएंगे, एक्सपेंडिचर और lease payment for existing identified modern stores वगैरह जो ऑलरेडी है, जो ऑलरेडी है उन पर एग्जिस्टिंग पेमेंट्स वगैरह जाएगी, ठीक है। Investment in its subsidiaries for setting up new modern stores, First Cry एक बेबी हग का करेंगे और बाकी FirstCry के अंडर करेंगे, ठीक है। Investment in subsidiaries in First Cry trading for overseas expansions, मतलब अपना माल बाहर बेचना शुरू करेंगे, उसको भी सेटअप वगैरह करना है।
लोन पे ऑफ नहीं कर रहे हो क्या? Investment in subsidiary Gold Bees brand for the acquisition of an additional stake, ठीक है, गोल्ड बीज ब्रांड जो है उसको और एडिशनल सेल्स लेंगे, सेल्स एंड मार्केटिंग करेंगे, टेक्नोलॉजी और डेटा साइंस कॉस्ट वगैरह डालेंगे, सर्वर डालेंगे, finances of inorganic growth through acquisitions वगैरह। मतलब लोन पे ऑफ करने का अभी भी इनका कोई मूड नहीं है, बट ठीक है, लोन इतना है भी नहीं, है भी नहीं। ऑलराइट, चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, ओवर सब्सक्रिप्शन कितना होगा, लिस्टिंग गेन कितना होगा, दोनों देख लेते हैं। नंबर वन, डेफिनेटली अच्छी कंपनी है क्योंकि सेगमेंट अच्छा है, टेक्सटाइल अच्छा है, जिस हिसाब से पॉपुलेशन वगैरह बढ़ रही है, मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स को देखते हुए मैं बोल रहा हूँ, लॉसेस का जो पार्ट था वो रिड्यूस करा, नौ परसेंट से आ गए पाँच छः परसेंट के आसपास, हो सकता है एक दो साल में प्रॉफिट वगैरह में आ जाए, ठीक है। बट दो ipo क्लैश हो रहे हैं। नंबर वन, अप्लाई करना है, डेफिनेटली अप्लाई करना है। मॉडर्न हो गया या रिस्की ट्रेडर हो गया, सेफ ट्रेडर हो गया, दोनों डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हो। ओवर सब्सक्रिप्शन ऑलरेडी बयालीस सौ करोड़ रुपए रेस कर रहे हो, दो कि थोड़ा सा ज्यादा है। और उससे भी इंपॉर्टेंट बात यह है कि भैया ओला वाला जो है वो तुम्हारे साथ टक्कर ले रहा है, क्लैश हो रहा है, जो कि छह हजार करोड़ रुपए लेकर जा रहा है, इसलिए ओवर सब्सक्रिप्शन होगा थोड़ा सा कम। ओवर सब्सक्रिप्शन होगा यहां पर somewhat around thirty five times plus, number one. Number two, apply definitely किया जा सकता है, जैसा मैंने बोला कि सेक्टर वगैरह अच्छा है, सेक्टर वगैरह अच्छा है। मैं यहां पर जो लिस्टिंग गेन एक्सपेक्ट करने वाला हूं, क्योंकि ओवर सब्सक्रिप्शन कम हो गया, अगर ओवर सब्सक्रिप्शन होता सत्तर अस्सी सौ गुना के आसपास तो लिस्टिंग गेन भी बढ़ जाता है, क्योंकि डिमांड दिखाई देती है। मैं यहां पर लिस्टिंग गेन एक्सपेक्ट करने वाला हूं अकॉर्डिंग टू दिस कैलकुलेशन कि भाई एक दो साल में भी कंपनी अगर प्रॉफिट में आ जाती है तो समवॉट अराउंड 18 टू 30 परसेंट के आसपास। तो मेरे हिसाब से 18 टू 30 परसेंट के हिसाब से लिस्टिंग गेन वगैरह बन सकते हैं। ये थे firstcry के ipo के डिटेल्ड एनालिसिस, जहां पर हमने बिजनेस मॉडल देखा, फिर उसके बाद फाइनेंशियल्स वगैरह देखे कि हाँ भाई थोड़ा बहुत लॉस रिकवर कर रहे हैं और एक्सपेंशन में जा रहे हैं, एग्रेसिवली जा रहे हैं आई शुड से। वीडियो पसंद आया हो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video. Lots of love.